हाय गाइस, आज हम extraction movie को एक्सप्लेन करेंगे। ये एक American action-thrillerfilm है। मूवी की रिलीज डेट 24 अप्रैल 2020 है। आईएमडीबी रेटिंग 6.7। फिल्म शुरू होती है Ovi Mahajan, एक टीनेजर लड़का जिसका बाप एक इंडियन ड्रग माफिया है। उसके बाप ने ओवी की निगरानी के लिए साजू राव को उसका प्रोटेक्टर रखा है, जो ओवी पर नज़र रखता है ताकि दुश्मन गैंग उस पर कोई हमला ना कर सके। एक दिन स्कूल के बाद वो घर से क्लब जाता है अपने दोस्तों के साथ बिना किसी को बताए। वो अपने एक दोस्त के साथ माल फूंकने क्लब से बाहर आता है, तभी वहाँ पुलिस उसका किडनैप कर लेती है और उसके दोस्त को गोली मार देती है। Ovi Mahajan को दुश्मन गैंग Amir Asif के जोन Dhaka भेज दिया जाता है। साजू सीनियर महाजन से मिलने जेल जाता है। वो साजू को Dhaka जाकर उसके बेटे को छुड़ाकर लाने के लिए कहता है। साजू बोलता है हम उनसे नेगोशिएट करेंगे और इस तरह से हम उसे छुड़ाकर नहीं ला सकते, उसके लिए एक फ़ौज लगेगी। साजू की इस बात से सीनियर महाजन भड़क जाता है। वो उसे धमकाते हुए कहता है अगर अपने बेटे का नेक्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहते हो तो उसके बेटे को वापस लेकर आओ। साजू अपनी वाइफ को बताता है महाजन के पास पैसे नहीं है, उसके सारे एसेट एनसीपी ने जब्त कर लिए हैं। वो कहता है उसने एक आदमी के बारे में सुना है, महाजन उसकी कीमत नहीं दे पाएगा। वो अपनी वाइफ को कहता है मेरे पास एक आइडिया है, मुश्किल है पर उसकी वाइफ बोलती है कुछ भी करो। Tyler अपने दोस्तों के पास से जब घर लौटता है वहाँ उसको उसकी पुरानी साथी मिलती है जिसका नाम है निक। उन्होंने कई ऑपरेशन एक साथ किए होते हैं। वो Tyler को बताती है हमने एक सुपारी ली है, एक इंडियन लड़के को छुड़ाकर लाना है, माफिया डॉन का बेटा है, दुश्मन गैंग ने Dhaka में कैद करके रखा है। Tyler कहता है Dhaka में तो Gaspar रहता है। निक बताती है Gaspar का इसमें कोई हाथ नहीं है। उसके वापस लाने के लिए जो डेडलाइन मिली है वो फ्राइडे दोपहर 4 बजे तक की है। वो उसको Amir Asif के बारे में बताती है। Tyler काम के लिए तैयार हो जाता है। Tyler को निक लड़के का नाम Ovi Mahajan बताती है। साजू अपनी वाइफ को अलविदा कहता है। निक की टीम Tyler को और बाकी मेंबर्स को ब्रीफिंग देती है मिशन के बारे में। Tyler Dhaka की मार्केट में है, उसके पास एक कॉल आता है। उसे सड़क पार लॉन्ड्री शॉप की तरफ जाने को कहा जाता है। तभी एक कार आकर रुकती है। Tyler को बंदी बनाकर वो अपने अड्डे पर लेकर जाते हैं। जो Tyler को बंदी बनाकर लाया होता है वो Tyler से फिरौती की रकम मांगता है। Tyler उससे लड़के को दिखाने की मांग रखता है ताकि उसको पहचान सके कि वो वही है, तभी उसके लोग पैसे देंगे। वो Tyler को Ovi को दिखाता है। Tyler पहचान लेता है। जब वो लोग Tyler को बिल्डिंग से नीचे ला रहे होते हैं तभी जी निक टीम का शूटर उनमें से एक पर गोली चला देता है। दूसरा Tyler के साथ लेकर सीढ़ियों से नीचे गिरता है। Tyler उसको मार देता है। फिर वो उसी रूम में जाता है जहां पर Ovi Mahajan को बंदी बनाकर रखा होता है। वो सबको मार देता है। तभी एक बच्चा Tyler की तरफ बंदूक से निशाना लगाकर बंदूक चलाने की कोशिश कर रहा होता है। वो बहुत डरा हुआ है, इसी वजह से वो चला नहीं पा रहा होता। Tyler उससे बंदूक लेकर उसे जाने का इशारा करता है। Tyler Ovi को छुड़ाकर बिल्डिंग से बाहर ले आता है और उसे कार की डिग्गी में बैठने को कहता है। इधर Amir Asif का एक चेला कुछ पैसों को लेकर बच्चों से पूछताछ कर रहा होता है। वो एक बच्चे को नीचे फेंक देता है। जब दूसरे की तरफ हाथ बढ़ाता है तभी बच्चों का लीडर उसे रोकता है और बताता है मुझे पता है पैसे किसने लिए हैं। वो पूछता है किसने? वो कहता है संजीव ने। संजीव कौन? जिसे तुमने अभी नीचे फेंका। ये सारा खेल Amir Asif देख रहा होता है। वो उस लड़के को अपने पास बुलाता है, उसका नाम पूछता है। वो उसे अपना नाम फरहाद बताता है। Amir Asif उसकी चालाकी की तारीफ करता है। वो उसको चाकू देकर कहता है वो अपनी दो उंगलियां काटकर मुझे दो।
फरहाद पूछता है क्यों? Amir Asif कहता है जो बच्चा मरा मैं उसके बदले में यादगार निशानी चाहता हूँ ताकि मेरे पैसों को छूने वाले को ये हमेशा याद रहे इसका अंजाम क्या होता है। फरहाद चाकू से उंगलियां काटने वाला ही होता है, तभी कर्नल Amir Asif को आकर महाजन का लड़का हाथ से निकल जाने की खबर देता है। Amir Asif फरहाद को देखकर कहता है चालाक और भाग्यशाली। वो कर्नल को सब कुछ बंद करवाने को कहता है, ट्रेन, बस, रोड, ब्रिज सब कुछ। कर्नल उसको ढूंढने के काम में लग जाता है। Amir Asif फरहाद को गैंग में शामिल करने के लिए अपने चेले से कहता है कि वो उसे बंदूक दे। इधर Tyler ओवी को कपड़े चेंज करने के लिए देता है। वो अपनी टीम को इन्फॉर्मेशन देता है, उसकी फ़ोटो और उसकी वीडियो, अपनी लोकेशन, अभी सब प्लान के मुताबिक चल रहा है। निक की टीम सीनियर महाजन को बताती है लड़का साथ होने का सबूत भेज रहे हैं, उनके पास सात मिनट हैं पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए। तभी बोट में कुछ गड़बड़ नज़र आती है। निक की टीम के दोनों मेंबर्स को एक अनजान बंदा हमला करके मार देता है और अभी तक पैसे भी ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं। निक जी से बोट की सिचुएशन पूछती है। जी उनका शार्प शूटर है, वो बोट की तरफ बढ़ता है, तभी कोई उस पर गोली चला देता है, वो भी मारा जाता है। निक की टीम को उनकी बोट की तरफ आ रही पुलिस की बोट के सिग्नल मिलते हैं, तभी उनको Tyler के आसपास किसी और के होने के भी सिग्नल मिलते हैं। निक Tyler को अलर्ट करती है कि वो वहाँ से निकले, जंगल में उनके अलावा कोई और भी है। Tyler ओवी को साथ लेकर कार की तरफ भागता है, उसके ऊपर भी गोलियां चलती हैं। निक की टीम को मारने वाला कोई और नहीं बल्कि साजू ही होता है। वो ओवी को पुकारता है, मैं साजू हूँ, तुझे लेने आया हूँ ओवी। साजू का प्लान होता है Tyler को मारकर ओवी को इंडिया वापस ले जाए बिना पैसे दिए। ओवी साजू की आवाज़ पे चिल्लाता है, साजू अंकल। Tyler उसको समझाता है अगर तू मेरे साथ रहेगा तो सेफ रहेगा, क्या पता साजू भी उसके साथ मिला हो। ओवी कहता है हमको पुलिस के पास जाना चाहिए। Tyler बोलता है सब मिले हुए हैं। उनकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है, वो एक बिल्डिंग में छुपते हैं, पीछे पुलिस पड़ी है। Tyler निक को सैटेलाइट फ़ोन यूज़ करने को कहता है, उनके फ़ोन टेप हो रहे हैं। पुलिस वालों को मारता हुआ Tyler ओवी को बिल्डिंग की छत पर लेकर पहुंचता है। वो ओवी को दूसरी छत पर छलांग लगवाता है। दूसरी बिल्डिंग में साजू मिल जाता है। Tyler और साजू लड़ते हुए गली में गिर जाते हैं। तभी एक कार Tyler को टक्कर मार देती है। साजू उसे मारने के लिए जब आगे बढ़ता है तभी उसे ओवी की आवाज़ सुनाई देती है। ओवी को पुलिस वाले पकड़कर ले जा रहे होते हैं। साजू पुलिस वालों को मारकर ओवी को बचाता है। तभी एक डीसीएम साजू को टक्कर मार देती है। उसमें Tyler होता है, वो ओवी को उसमें बैठाता है और वहाँ से निकल जाते हैं। Tyler एक ब्रिज को देखते ही ओवी को साथ लेकर डीसीएम से कूद जाता है। डीसीएम का एक्सीडेंट हो जाता है। इसकी खबर Amir Asif को पहुंच जाती है। कर्नल बताता है उनमें से एक घायल है। Tyler अपने जख्मी हाथ पर पट्टी बंधवाता है ओवी से। तभी निक का कॉल आता है। वो Tyler को बताती है उन्होंने हमारा बेवकूफ़ बनाया, दूसरी बार में भी पैसे नहीं आए। साजू राव हमारा दोस्त है जो सीनियर महाजन के लिए काम करता है। हमारी पूरी टीम मारी जा चुकी है। महाजन ने हमसे काम करवा लिया पर वो हमको पैसे देना नहीं चाहता। निक Tyler को कहती है तुम्हें उस लड़के को वहीं छोड़ना होगा। शहर के बाहर एक ब्रिज है, यहाँ से चार किलोमीटर दूर। हम हेलीकॉप्टर भेजकर तुम्हें वहाँ से निकाल लेंगे। सारी बातें वो भी सुन लेता है।
साजू एक होटल में रूम लेता है, वो भी बुरी तरह घायल है। वो अपनी वाइफ को कॉल करता है, उसको बोलता है तुम्हें याद है ना, अगर बारह घंटे में तुम्हें कॉल ना करूं तो तुम सारे पैसे लेकर गायब हो जाना। फिर वो अपने बेटे से बात करता है। तभी निक का कॉल टायलर को आता है। वो उसको बताती है ब्रिज पर उसे हेलीकॉप्टर मिल जाएगा। टायलर ओवी को लेकर कार से ब्रिज की तरफ निकलने ही वाला होता है, तभी फरहाद अपनी बच्चा गैंग के साथ गोलियों से हमला करता है। इसी दौरान वहाँ पुलिस आ जाती है। ओवी और टायलर गटर में छिप जाते हैं। टायलर निक को कॉल करता है और कहता है Gaspar को कॉल करके मदद के लिए भेजो। वो उन्हें कार से अपने घर ले जाता है। Gaspar टायलर को भरोसा दिलाता है कि वो उसके साथ है, क्योंकि टायलर ने उसकी एक दफ़ा जान बचाई होती है। इधर फरहाद कटी उंगली के साथ Amir Asif के पास पहुंचकर उसे उंगली भेंट करता है। वो अपनी वफादारी और खूंखार होने की बात साबित करना चाहता है, जिस पर Amir Asif फरहाद को बोलता है, तुम खुद को कितने भी बुरे लगो, हमेशा कोई तुमसे ज़्यादा बुरा होता है। टायलर ओवी के रूम में आता है। वो सोने की तैयारी कर रहा है। ओवी उसको बहादुर बोलता है। वो मना करता है कि वो बहादुर नहीं है। टायलर उसको अपनी फैमिली के बारे में बताता है। उसके बच्चे की उम्र छः साल की थी जब कैंसर से उसकी मौत हो गई। तब मैं उसके साथ नहीं था। मैं उस वक्त कंधार अफगानिस्तान में एक मिशन पर गया था ताकि मैं अपने बच्चे को मरता ना देख सकूं। यही वजह है कि मैं ख़ुद को बहादुर नहीं समझता। ओवी उसको एक बात बोलता है, तुम कभी नदी में गिरने से नहीं डूबते, बल्कि पानी में रुके रहने से डूबते हो। ऐसा उसने स्कूल की बुक में पढ़ा था। Gaspar वापस आ जाता है। वो टायलर को बताता है ये लड़का जिंदा लाश है, Amir Asif उसको जिंदा नहीं छोड़ेगा। उस लड़के की कीमत सत्तर करोड़ है। Gaspar टायलर को बताता है अगर मैंने उसे नहीं मारा तो Amir Asif मुझे और मेरी बीवी को जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैं उसे मारकर तुझे बचा सकता हूँ क्योंकि तूने मेरी एक बार जान बचाई थी। जैसे ही वो ओवी को मारने के लिए सीढ़ियों की तरफ बढ़ता है, टायलर उसे रोकता है। दोनों में फाइट होती है। ओवी रूम से निकलकर बाहर आ जाता है सीढ़ियों पर। वो Gaspar को गोली मार देता है। उसके बाद टायलर साजू को कॉल करता है और ओवी को साजू को सौंप देता है ताकि साजू ओवी को उस ब्रिज तक ले जा सके जहां निक की टीम हेलीकॉप्टर लेकर आएगी। वो यहां से पुलिस का ध्यान हटाएगा ताकि वो वहां से निकल सके। टायलर पुलिस पर हमला करता है। साजू नाकाबंदी को तोड़ते हुए कार को ब्रिज की तरफ लेकर जाता है। वहां पुलिस सर्च ऑपरेशन कर रही होती है। वो दोनों कार से निकलकर पैदल चलना शुरू कर देते हैं। तभी एक गार्ड की नज़र उन पर पड़ती है। वो उन्हें रुकने को कहता है और ओवी को टोपी उतारने का इशारा करता है। साजू ओवी को कहता है टोपी उतार दे। जैसे ही टोपी उतारता है ओवी, तभी साजू गार्ड्स पर हमला कर देता है। वो ओवी को एक महफूज जगह पर छिपाता है, फिर उन पर गोलियां बरसाता है। निक भी अपनी टीम के साथ उसी ब्रिज की तरफ बढ़ती है साजू को बैकअप देने के लिए। साजू टायलर को ब्रिज पर जल्दी पहुंचने को कहता है। ओवी पुलिस से बचते हुए आगे बढ़ता है। तभी साजू के सिर पर अचानक से गोली लगती है और वो मर जाता है। ये गोली कर्नल ने चलाई थी। निक की हेलीकॉप्टर टीम पर भी कर्नल हमला करता है। जब निक पर हमला होता है तो वो उस शूटर को ढूंढने के लिए दूसरी साइड जाती है। वो कर्नल को अपने निशाने पर लेकर उसका भेजा उड़ा देती है। टायलर बहुत जख्मी हो चुका है। टायलर के पास ओवी पहुंचता है। वो उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है। तभी टायलर ओवी की पूरी जान लगाकर निक की तरफ दौड़ने को कहता है।
ताकि उसकी टीम उसे बचा सके। ओवी दौड़ लगाता है। जब Tyler पुलिस वालों को मारकर मुड़ता है वापस टीम की तरफ, तभी उसकी गर्दन पर गोली लगती है। ये गोली फरहाद ने चलाई थी। फरहाद पर निक गोलियां चलाती है, वो बचकर छिप जाता है। ओवी Tyler को जख्मी देखकर उसकी तरफ दौड़ता है। निक उसे पकड़कर हेलीकॉप्टर में बिठाने को कहती है। Tyler को अपने छः साल के बेटे के विजुअल्स आते हैं और वो नदी में गिर जाता है। आसिफ उनके हेलीकॉप्टर को जाते हुए दूरबीन से देख रहा होता है। आठ महीने बाद निक Amir Asif को जेंट्स टॉयलेट में गोली मारकर Tyler का बदला लेती है। इस तरह मूवी का एंड हो जाता है। Thank you.